नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। हमने अपने पिछले अंक में चर्चा की थी बृहस्पति के शुभता और अशुभता की। उसी क्रम में आज बात करेंगे शुक्र के शुभता और अशुभता की, शुक्र के लक्षणों की। अगर कुंडली नहीं है आपके पास या आप हाथ अपना नहीं दिखा पा रहे हैं तो लक्षणों के आधार पर कैसे जानें कि आपका शुक्र अच्छा है या बुरा है, और अगर बुरा है, अशुभ है तो उसे दुरुस्त कैसे किया जाए, इस विषय पर बात करेंगे। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे शुक्र के शुभ और अशुभ लक्षणों के बारे में। कमजोर हो अगर शुक्र, अशुभ हो अगर शुक्र, तो आपकी मुश्किलें बढ़ा सकता है कैसे, और शुक्र को मजबूत करने के, शुक्र को शुभ करने के उपाय क्या हैं, इस विषय पर भी बात करेंगे। सबसे पहले शुक्र का महत्व समझ लें, शुक्र की भूमिका समझ लें कि आखिर शुक्र कौन है। देखिए, शुक्र जो है वो नौ ग्रहों में से एक ग्रह माना जाता है। जो नौ ग्रह हैं उसमें से एक ग्रह है शुक्र। शुक्र जो है ये शुभ ग्रह है, हालांकि इसको दैत्यों का गुरु मानते हैं, लेकिन आचार्य इनको भी कहते हैं। जैसे बृहस्पति देवताओं के गुरु हैं और उनको आचार्य कहते हैं, वैसे ही शुक्र राक्षसों के गुरु हैं और इनको भी आचार्य की पदवी प्राप्त है। ज्योतिष में शुक्र का मतलब होता है हैप्पीनेस, हार्मनी, सुख का मालिक होता है शुक्र। एक गिलास ठंडा पानी पीते हैं उसका भी सुख, पलंग पे सोते हैं उसका भी सुख, बड़ी-बड़ी गाड़ियों से घूमते हैं, बढ़िया मकान में रहते हैं उसका भी सुख। इन तमाम तरह के सुख के पीछे होता है शुक्र। और शुक्र कलत्र कारक भी है, फैमिली लाइफ का मालिक भी है। किसी व्यक्ति को जीवित करने वाली मृत संजीवनी जो विद्या है वो शुक्र के पास है। ऐसा शास्त्र कहते हैं कि भगवान शिव ने शुक्र को मृत संजीवनी विद्या सिखाई थी। अब शुक्र की जीवन में भूमिका क्या है, आपकी जिंदगी को शुक्र कैसे प्रभावित करता है, आपकी जिंदगी पर शुक्र असर कैसे डालता है। देखिए, ज्योतिष में जो शुक्र है वो वैभव का, लग्जरी, विलास का, कंफर्ट का, आराम का, सुख का, प्रेम का और धन संपत्ति का स्वामी माना जाता है। बिना शुक्र के कभी भी किसी व्यक्ति को पारिवारिक सुख का अनुभव नहीं हो सकता।
अगर आपका शुक्र खराब है, गड़बड़ है, कमजोर है, तो ऐसी दशा में आपके परिवार में हमेशा अशांति रहेगी और आप पारिवारिक सुख का अनुभव नहीं कर पाएंगे। शुक्र जीवन में सौंदर्य और विलासिता से संबंध रखता है। आपके जीवन का जो ग्लैमर पार्ट है, जो खूबसूरती का हिस्सा है, जो सौंदर्य का हिस्सा है, इसके पीछे शुक्र होता है। ये सुविधा के साथ-साथ सुख भी देता है, यानी शुक्र आपको कंफर्ट भी देगा और कंफर्ट का आनंद भी देगा। चमकदार सफेद रंग, ब्राइट व्हाइट कलर, काम भाव, सेक्सुअल डिजायर्स, प्रेम और हीरा, ये शुक्र के ही अधिकार क्षेत्र में आते हैं। कोई भी मांगलिक कार्य जीवन में सुख लाने के लिए किया जाता है, इसलिए जब मंगल कार्य होते हैं तो शुक्र की भूमिका बड़ी अहम हो जाती है। अगर शुक्र अस्त हो जाए जब आप शुभ कार्य कर रहे हो तो उससे शुभ कार्य करने की अनुमति नहीं दी जाती, क्योंकि अगर शुक्र अस्त होगा तो वैराग्य प्रधान हो जाएगा, जीवन में वैराग्य आ जाएगा, जीवन में सुख नहीं आएगा। अगर शुक्र उदय हो, शुक्र ठीक हो गोचर में, ब्रह्मांड में, तो मंगल कार्य सरलता से होते भी हैं और जीवन में सुख प्राप्त होने की संभावना बन जाती है। अब ये कैसे जाने कि हमारा शुक्र कमजोर है? शुक्र के कमजोर होने के लक्षण क्या हैं? शुक्र अगर कमजोर होता है तो व्यक्ति बिल्कुल आकर्षक नहीं होता, बिल्कुल अट्रैक्टिव नहीं होता, न तो रूप रंग से आकर्षक होता है, न परिधान से, कपड़ों से आकर्षक होता है, ग्लैमर नहीं होता उसके पास। ऐसे लोग बहुत साफ सुथरे और अच्छे तरीके से नहीं रहते जिनका शुक्र कमजोर होता है। सुविधा कितनी भी जुटा लें लेकिन सुख नहीं पा सकते, कितना भी प्रयास कर लें लेकिन सुख मिलना इनके लिए मुश्किल हो जाता है। जिनका शुक्र कमजोर होता है ऐसे लोगों को आंखों की विचित्र समस्या या डायबिटीज होने की, मधुमेह होने की संभावना बन जाती है। अगर किसी पुरुष का शुक्र कमजोर है तो उसे स्त्री सुख कभी नहीं मिल सकता, और अगर महिला का शुक्र कमजोर है तो उसे आकर्षक, अच्छा, सुंदर, संपन्न पति नहीं मिल सकता। साथ ही साथ अगर शुक्र कमजोर है तो महिला हो या पुरुष हो, दाम्पत्य जीवन, वैवाहिक जीवन में सुख कभी नहीं आ सकता।
ऐसे व्यक्ति ज्यादातर जिनका शुक्र कमजोर होता है, ऐसे व्यक्ति सेक्सुअल डिजायर्स में डूबे रहते हैं और ज्यादातर दिखावा पसंद करते हैं, अपने कपड़ों से, अपने व्यवहार से हो या ना हो, लेकिन दिखावा जरूर करेंगे। दिखावटी होते हैं, बनावटी होते हैं, ढोंग करते हैं जब शुक्र कमजोर होता है तो। शुक्र अगर मजबूत हो तो उसके लक्षण क्या हैं, उसके लक्षण क्या होते हैं? देखिए, शुक्र अगर मजबूत होगा तो व्यक्ति बहुत आकर्षक होगा, बड़ा अट्रैक्टिव होगा। दिखने में कैसा भी हो, हो सकता है काला हो, सांवला हो, कलर कॉम्प्लेक्शन बहुत अच्छा ना हो, लेकिन उसका व्यवहार बड़ा अच्छा होता है, उसका स्वभाव बड़ा अच्छा होता है, उसके बातचीत करने का, प्रस्तुत करने का, चीज़ों को समझने समझाने का तरीका बड़ा अच्छा होता है और लोग उसकी तरफ आकर्षित होते हैं। शुक्र जब अच्छा होता है तो ऐसे लोग सजते संवरते हैं, दिखावा भी करते हैं, लेकिन एक सीमा से ऊपर नहीं जाते हैं। पागलों की तरह दिखावा नहीं करेंगे, दिखावा करेंगे थोड़ा बहुत, सजेंगे संवरेंगे, अपने आप को मेंटेन रखेंगे, लेकिन बहुत ज्यादा दिखावा नहीं करते। ऐसे लोगों के पास कुछ ना हो तो भी वैभवशाली जीवन जीते हैं। गाड़ी ना हो लेकिन बढ़िया गाड़ियों में घूमते हैं, मकान ना हो फिर भी अच्छे मकान में रहते हैं। जिनका शुक्र थोड़ा मजबूत होता है, बेहतर होता है, ऐसे लोग बहुत ज्यादा नाम और यश अर्जित करते हैं और सामान्यतः मीडिया, फिल्म या कला के क्षेत्र में शुक्र वाले आपको दिखाई देते हैं। किसी अन्य क्षेत्र में अगर ये चले गए, मान लिया डॉक्टर बन गए, तो वहां भी प्रसिद्धि इनको बड़ी आसानी से मिल जाती है, बहुत जल्दी पॉपुलर हो जाते हैं, बहुत जल्दी प्रशंसा मिलनी शुरू हो जाती है। ऐसे लोगों को स्त्रियों से बहुत सम्मान मिलता है और इनका दाम्पत्य जीवन, इनका वैवाहिक जीवन सुखद होता है। और शुक्र जब अच्छा होता है तो लोगों को चैन की नींद आती है। ऐसे लोग सोने में बड़े तेज होते हैं और चैन से सोने की कोशिश करते हैं। सुख और सुविधा बड़ी आसानी से ऐसे लोगों को मिल जाती है। अब मान लिया कि जिनकी कुंडलियों में शुक्र कमजोर है वो तो परेशान होंगे कि जीवन में सब कुछ होने के बाद भी सुख नहीं मिल पा रहा है। तो शुक्र को बेहतर करने के लिए क्या उपाय किए जाएंगे? शुक्र के मंत्र का भोर के समय में, अर्ली मॉर्निंग या सूर्यास्त के बाद शाम के समय में जप करें। ओम द्रांग द्रींग द्रोंग सह शुक्राय नमः या ओम शुंग शुक्राय नमः, इस मंत्र का जप करना फायदेमंद होगा। और हल्की सुगंध वाला इत्र लगाइए, लाइट खुशबू वाला सुगंध अगर आप लगाएं तो आपके लिए अच्छा रहेगा।
सलाह लेकर के एक ओपल या हीरा धारण करें, उससे भी आपको फायदा होगा। और काम करने की जगह पर कांच का फूल रखें, कांच के बने हुए कमल, कांच के बने हुए गुलाब बाजार में मिलते हैं, तो ग्लास का बना हुआ फूल अपने काम करने की जगह पे रखिए, पेपर वेट की तरह ही रखिए तो भी बहुत अच्छा रहेगा। साफ सुथरे और अनुशासित तरीके से जीवन बिताएं। अगर आप शुक्र को बेहतर करना चाहते हैं तो रोज नहाएं, धुले हुए वस्त्र पहनें और अच्छी तरीके से वेल मेंटेन होकर अच्छी तरह से बात करें, अच्छी तरह से लोगों से मिलें, अच्छी तरह से जीवन बिताएं। सुबह के समय में मिश्री और दोपहर के भोजन में दही जरूर खाएं, इससे भी शुक्र बेहतर होगा। और ब्राइट वाइट कलर का चमकदार सफेद रंग का खूब प्रयोग करें, जहां तक संभव हो काले रंग से बचाव करें। अगर आपका शुक्र कमजोर है और आप ज्यादा काले रंग पहनने लगें तो जीवन में उदासी छा जाएगी, जीवन की खुशियां नष्ट हो जाएंगी। अगर शुक्र कमजोर है तो आपका महिलाओं से संबंध अच्छा नहीं होगा, ये तो नेचुरल है। ऐसी दशा में अगर शुक्र कमजोर है तो महिलाओं का सम्मान जरूर करें, महिलाओं के साथ संबंध अच्छे रखें, चाहे वो आपकी माँ हो, बहन हो, बेटी हो, पत्नी हो, या ऑफिस में काम करने वाली कोई महिला हो, या सड़क पर चल रही कोई महिला हो। महिलाओं का सम्मान जितना करेंगे उतना ही ज्यादा शुक्र आपका बेहतर होता चला जाएगा। शुक्र अगर अच्छा है जिंदगी में तो आप ये जान लीजिए कि आपके पास कुछ हो या ना हो, आपको जीवन में कंफर्ट, आराम और लग्जरी, भोग विलास बहुत आसानी से मिल जाता है। और अगर शुक्र कमजोर हो तो जीवन में तमाम प्रयास के बावजूद आप चैन से काम नहीं कर पाएंगे, चैन से सो नहीं पाएंगे, हो सकता है कि चैन से खाना खाने को भी ना मिले। वक्त एक छोटे से ब्रेक का है। ब्रेक के बाद आपके राशियों का हाल, कुछ और महत्वपूर्ण बातों पर चर्चा करेंगे, लेकिन ब्रेक के पहले एक बार फिर से बता देते हैं कि आज की जिज्ञासा क्या है।